दोस्तो आज की तारिक में अगर कोई स्मार्टफोन खरीदने जाता है तो उसके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टन चीज़ होती है और वो है कैमरा क्योंकि आज के तारिक में बहुत सारे लोग जो है अपने सेलफी कीशते हैं जो रियर कैमरा है उससे फोटोस कीशते हैं और यह जो फोटोस है इन्हें शोशल नेटवर्क्स पर शेर करते हैं इसलिए कैमरा बहुत ही इंपॉर्टन है वैसे मार्केट में आपको अलग अलग स्मार्टफोन मिल जाएंगे कुछ स्मार्टफोन सिंगल कैमरा के साथ में आते हैं जैसे कि यह एक तरह से फीचर फोन है काफी लोग इससे खरीदना पसंद करते हैं वो इसलिए क्योंकि उन्हें स्मार्टफोन पसंद नहीं है या फिर smartphones को वो इतनी अच्छी तरीके से operate नहीं कर पाते हैं तो ये smartphone पर single camera दिया हुआ है कुछ smartphones पर आपको dual cameras मिलेंगे कुछ smartphones पर आपको triple cameras मिलेंगे और आजकल जितने भी latest smartphones launch हो रहे हैं उनमें quad cameras दिया हुआ है मतलब कि 4 cameras लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इतने सारे cameras की क्या जरूरत है एक smartphone पर यही चीज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसलिए देखते रहे हैं वैसे आज की तारिक में जितने भी नए smartphones launch हो रहे हैं जो manufacturers है आपको minimum 4 cameras दे रहे हैं लेकिन जो trend है आगे चलके बढ़ने ही वाला है मतलब कि और भी camera lenses आपको smartphones पर देखने को मिलने वाले हैं तो इतने जादा lenses की क्या जरूरत है smartphone पर अगर आपने DSLR camera का उपयोग किया होगा तो यह बात आपको समझ में आगी होगी लेकिन अगर आपने कभी DSLR camera का उपयोग नहीं किया है तो मैं आपको बता दूँ अगर आप एक DSLR camera खरीदने जाते हैं तो उसके साथ में आपको एक kit lens मिलता है जिसका उपयोग करके आप बहुत कुछ कर सकते हैं तोड़ा बहुत zoom कर सकते हैं portrait shots खीच सकते हैं कुछ अगर तक macro shots भी shoot कर सकते हैं zoom feature करके और अगर आपको advance photography करनी है तो उसके लिए आपको अलग-अलग प्रकार के lenses खरीदना पड़ेगा वैसे market में आपको zoom lenses, portrait lenses, wide angle lenses, macro lenses तो इस प्रकार के lenses आपको मिल जाएंगे DSLR cameras के लिए और आपने देखा होगा कि उसी प्रकार के lenses हैं वो आपको smart phones पर भी जो manufacturers हैं वो दे रहे हैं अब जितने भी lenses हैं इनका एक particular use होता है जैसे कि wide angle lens जो है ये wide angle shots के लिए उप्योग किया जाता है खास करके जब आप lens के photography करते हैं बहुती बढ़िया scenery है और आप चाहते हैं कि जादा से जादा area capture हो तो उसके लिए आप wide angle lens का उप्योग कर सकते हैं और कभी कभार आपको macro photography करनी होती है तो उसके लिए आप जो macro lens है उसका उप्योग कर सकते हैं और जादा करके जो smartphones होते हैं उनमें portrait options भी दिया होता है जिसमें दो lenses का उप्योग किया जाता है अब DSLR में अगर आपको portrait shots खीचना है तो उसके लिए भी आपको बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के lenses मिलते हैं 50 mm है, 70 mm है वगर वगरा तो ये जो lenses हैं DSLR cameras पर इसलिए smartphones पर जो number of lenses दिया हुआ है वो एक तरह से fixed होता है और अगर आप यह सोच रहे हैं कि क्या एक lens से यह सब कुछ कर सकते हैं मतलब कि wide angle भी portrait भी और macro भी तो मैं आपको बता दूँ कि ऐसा possible नहीं है यह जो lenses है हर एक lenses का अपना-पना usage है और उन्हें आप एक particular scenario में उपयोग कर पाएंगे यही कारण है कि जो smartphone है उसमें इतना lenses आता है अब अगला सवाल यह है कि क्या आगे चलके यह जो lenses है बढ़ सकते हैं देखे बढ़ भी सकते हैं या फिर जो फिलाल constant है चार lenses जो है शायद इसी पर ही रुख सकता है मतलब कि आगे चलके और भी lenses इसमें add नहीं होंगे क्योंकि जो basic चीज़े हैं जैसे कि wide angle हो गया है macro हो गया है, portraits हो गया है और zoom यह सारी features आपको इन चार lenses में मिल जाते हैं और आप combination का भी उपयोग कर सकते हैं लेकिन अगर lenses की बात करें तो यह एक endless process है मतलब कि देखिए wide angle lens है, फिर super wide angle lens है macro lens है, फिर super macro lens है मतलब कि यह जो चीज है यह चलते रहती है तो basically ऐसा है कि जितना ज़्यादा lens होगा smartphone पर उतना ही ज़्यादा आपको options मिल जाएंगे और particular photography आपको करना है जैसे कि macro photography है, wide angle photography तो उसके लिए इतने सारे lenses की आपको ज़रुत पड़ेगी वैसे आज की तारीक में जो primary camera है उसमें ज़्यादा megapixel देने की कोशिश कर रहा है ब्रैंट्स, जैसे कि अब Xiaomi का जो Mi 10 smartphone है वो launch होने वाला है और उसमें 108 megapixel का camera आने वाला है primary camera जितना ज़्यादा megapixel होगा, उतना ज़्यादा details आपको मिलेगा मतलब कि अगर आप वो जो photo है 108 megapixel का अगर आप उसमें zoom करने की कोशिश करेंगे तो काफी हद तक आप zoom कर पाएंगे और जो quality है, काफी हद तक खराब नहीं होने वाली है और इतना ज़्यादा जो megapixel होता है इससे आप बड़े prints भी कर पाएंगे आसानी से दोस्तों, अब मैं आपको कुछ interesting tech news के बार में बताता हूँ आपको पताई है कि कल Mi 10 लाउंच होने वाला है और ये भी confirm हो चुका है कि ये जो Mi 10 है, ये Amazon पर available होगा officially Amazon पर available होगा इसके अलावा ये भी confirm हो चुका है कि Mi 10 के साथ में Mi Box भी launch होने वाला है और Mi True Bluetooth Wireless Earbuds भी launch होने वाला है कल मैं एक special video लेकिए आने वाला हूँ इसलिए वो जो video है ज़रूर देखना उसे miss मत करना इसके अलावा Realme भी अपना जो Narzo series का smartphone है वो भी launch करने वाला है 11 Maco, Narzo 10 और Narzo 10A आपको तो पताई है कि Realme इन दो smartphone को काफी समय से launch करने का सोच रहा था लेकिन जब कभी वो launch करने का सोच थे तो कुछ कारण वर्ष वो जो launch है उसे cancel कर दिया जाता था लेकिन अब expect करते हैं कि 11 Maco, 12.5 बजे यह जो Realme Narzo 10 और Realme Narzo 10A smartphones है इनका launch हमें देखने को मिलेगा अगर आपको PUBG गेम पसंद है तो PUBG का जो नया update है वो आ चुका है 0.18.0 इसे आप Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तों आशा करता हूँ कि अब आपको समझ में आ गया होगा